सुबह नाश्ते में हम बहुत तरह के परांठे बनाते हैं, जैसे आलू परांठा, गोभी परांठा, चीज़ परांठा, गार्लिक परांठा। लेकिन एक परांठा जो हम सभी बचपन में बड़े चाव से खाते थे वो है malai chini parantha. ये बहुत ही टेस्टी और यमी होता है। तो चलिए आज बचपन की यादों को ताज़ा करते हैं। Malai chini parantha बनाने के लिए हमें चाहिए malai, आटा। ये मैंने नॉर्मल गेहूं का आटा लिया है, यदि आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं। थोड़ी सी ड्राई फ्रूट जिसमें मैंने काजू, पिस्ता और बादाम लिया है और इसे चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है। यदि आप चाहें तो इसे बारीक काट भी सकते हैं। चीनी और देसी घी, बस इन सब चीज़ों से हम अपना malai chini parantha बनाएंगे। मेरे पास ये दो दिन की malai है। malai एकदम गाढ़ी होनी चाहिए, इसमें दूध नहीं होना चाहिए, वरना malai परांठे से बाहर फैल जाएगी। और malai दो से तीन दिन तक ही पुरानी होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं, वरना परांठे का टेस्ट बढ़िया नहीं आएगा। malai में डालने के लिए मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आप चाहें तो पाउडर sugar, शक्कर या देसी खांड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं malai में तीन टेबलस्पून चीनी के डाल रही हूँ। वन फोर टेबलस्पून इलायची पाउडर डाल दूँगी, जिससे परांठे में बढ़िया खुशबू आएगी। अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। परांठे में डालने के लिए malai की स्टफिंग तैयार है। अब आटे से हम लोइयाँ बना लेते हैं। यदि आपने परांठा थोड़ा बड़ा बनाना है तो थोड़ी बड़ी लोई बना लीजिए और यदि परांठा थोड़ा छोटा बनाना है तो लोई छोटी बना लीजिए। हमारी दोनों लोइयाँ तैयार हैं। अब हम इन्हें बेल लेते हैं। लोइयों को ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला बेलना है। बचपन में जब भी बारिश का मौसम होता था तो मैं मम्मी को अक्सर कहती थी, मम्मा मुझे malai chini parantha बना दो, बारिश के मौसम में मुझे ये बहुत टेस्टी लगता था। तो आप में से किस किस ने बारिश के मौसम में बचपन में malai chini parantha खाया था, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, बस इतना रोटी को हमें पतला रखना है। अब इस पर हम malai को अच्छे से अप्लाई कर देंगे। malai कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के हिसाब से लगा सकते हैं। बस आपने रोटी के किनारों पर malai नहीं लगानी। अब जो ड्राई फ्रूट को हमने पीस कर रखा था वो रोटी पर लगा देंगे। परांठों में ड्राई फ्रूट का बढ़िया टेस्ट आता है। ड्राई फ्रूट डालते वक्त आप कंजूसी मत करें, क्योंकि malai परांठे में इसका बढ़िया टेस्ट आता है। अब दूसरी रोटी को इस पर रखकर किनारों को अच्छे से दबा देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना आ सके। अब इसे हम हल्के हाथों से थोड़ा सा बेल लेंगे।
पैन या तवे को मीडियम टू हाई फ्लेम पर गर्म करना है। अब इस परांठे को पैन में डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सिकने देंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि परांठे के ऊपर का कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है। अब इसे स्पैचुला की मदद से पलट देंगे और दूसरी साइड इसे सिकने देंगे। थोड़ी देर बाद जब दूसरी साइड भी सिक जाए तो इसे हम पलट देंगे। अब इस परांठे पर थोड़ा सा घी लगा देंगे। malai chini parantha में घी थोड़ा कम लगता है क्योंकि परांठा सेकने पर मलाई भी अपना घी छोड़ देती है। अब इसे पलट देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे सिकने देंगे। और दूसरी साइड पर भी हम थोड़ा सा घी लगाकर इसे पलट कर सेक लेंगे। दोनों साइड को पलट पलट कर हम अच्छे से सेक लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारा परांठा अच्छे से सेक गया है और इसमें बढ़िया कलर भी आ गया है। अब इस परांठे को हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब गर्मा गर्म परांठे पर थोड़ी सी malai चीनी और लगा देंगे। इससे परांठा और भी टेस्टी बनता है। अब ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अब परांठे को डेकोरेट करने के लिए मैं इस पर थोड़े से Melon seed और Pumpkin seed लगा रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी Dry fruits या इस पर टूटी फ्रूटी भी लगा सकते हैं। अब मैं आपको इसके अंदर का पोर्शन दिखाती हूँ कि ये कितना बढ़िया बना है। तो आप भी ऐसा टेस्टी परांठा अपने बच्चों के बनाइए और इसे बच्चों की यादों में शामिल करिए। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.